Hello guys, how are you all? Welcome back to my channel. Hopefully आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, सेफ होंगे। तो ले आई हूँ मैं आप सभी के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक, वो है Verb. तो Verb एक्चुअली होता क्या है और हम इसे किस तरह बच्चों को समझाएं ताकि वो बहुत ही अच्छे से, बहुत ही जल्दी से इस टॉपिक को समझ सकें। तो चलिए अब हम चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो यहाँ पे आप देखिए, the verbs of the word that show action, a words that tell us about a person, animal or a thing that does in doing verb or action words. Okay, तो आपको बच्चों को बहुत ही इजी लैंग्वेज में अगर आप उनको समझाने जाएं तो आप उनको ये समझाइए कि Verb जो हम अपने डेली लाइफ में जो हम एक्शंस करते हैं उसी को हम Verb बोलते हैं। ओके, तो आप इसमें मैं आपको बहुत ही अच्छा एक चीज़ बताना चाहूँगी, बहुत ही अच्छा एक ट्रिक बताना चाहूँगी। समझ लीजिए, आप अपने बच्चों को जस्ट ओके जस्ट उनको ओरली, उनको आप प्रैक्टिकली वो चीज़ करके दिखाइए। लाइक like, बच्चे क्या करते हैं डेली, क्या करते हैं, jump. So as a mother of a son, तो मैं भी मतलब इस चीज़ से बहुत ही बहुत ज़्यादा ही मतलब देखती हूँ मेरे बच्चे को कि वो बहुत जंप करना बहुत ज़्यादा पसंद करता है। तो आप उसको वहाँ पे बोलिए जंप। ओके, तो देखिए अगर आपका इसमें बच्चा अगर थोड़ा सा बड़ा है तो आप उसको बोल सकते हैं लाइक आप इसमें वो जंप पहले आप करो, उसके बाद आप उसको राइट डाउन करो। तो इससे क्या होगा, इससे बच्चा उस चीज़ को वो प्रैक्टिकली कर भी रहा है एंड थियोरेटिकली वो उसको लिख भी रहा है। तो क्या होगा ना, दोनों तरफ से उसके लिए वो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। And second thing is that अगर अगर आपका जो बच्चा है वो तो छोटा है तो आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, आप जस्ट उसको प्रैक्टिकली वो चीज़ बोलिए करने के लिए एंड आफ्टर that आप उसको बोलिए that these all are the action words. Okay, इसी को हम Verb बोलते हैं। तो अगर आप इस तरह करेंगे ना, ट्रस्ट मी गाइज, आपके बच्चे को कभी भी वो बहुत ही लॉन्ग टर्म तक इसको वो याद रखने वाले होंगे। तो उसी तरह और एक भी हो सकता है like run, okay, like run, फिर हुआ वॉश, और अभी तो वॉश your hand, तो मतलब छोटे से छोटे बच्चे भी जानने लगे that it's a corona time and after visiting from anywhere we have to come and wash your hand. Okay, wash our hand. तो फिर तो वॉश तो करना बनता ही है। तो इधर भी आप बच्चों को example दे सकते हो। एक्चुअली मैं क्या है ना, आप देखो देखो कि आप मेरे वीडियो में Sonam ki Pathshala में मैं बहुत ही प्रैक्टिकल वे से समझाती हूँ और बहुत ही हमारे मतलब आसपास की चीज़ों से या फिर फैमिलियर चीज़ों से आप बच्चों को समझाओगे ना, ट्रस्ट मी गाइज, वो देखना बहुत ही अच्छे से उस चीज़ को ग्रैब करते हैं। ओके, आप जितना हो सके उनको नेचुरली चीज़ समझाएंगे तो वो उस चीज़ को बहुत ही जल्दी गाइज ग्रैब करेंगे। So try to understand my point and please आप ट्राई कीजिएगा एंड कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पॉइंट कितना इफ़ेक्टिव लग रहा है। ओके, तो अब आप देखिए लाइक आपने यहाँ पे रन, जंप बोला, रन बोला, उसके बाद आप उसको रीड बोल सकते हो। ओके, तो बच्चे जो रीड करते हैं हम यहाँ पे रीड भी इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे बच्चों के लिए लाइक उनको स्विम, ओके, बच्चों को स्विम करना बहुत पसंद है तो आप बच्चों को स्विम करने बोलिए। फिर उनको आप आ, अगर आप वो कहीं पार्क जाते हैं, ओके, तो पार्क में जब जाते हैं तो वॉक, ओके, वॉक ये भी उनके लिए एक एक्शन वर्ड होगा। तो आप ट्राई करते रहिए कि बच्चों के साथ आप जितना उनको आप उन्हीं के साथ उन्हीं की चीज़ों से अगर आप रिलेट करके उनको बोलते हैं तो उनको लॉन्ग टर्म तक उनको बहुत अच्छे से ये चीज़ एकदम से याद रहता है, वो इस चीज़ को बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। एंड ये सब जो है ना Verb, इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ ताकि ये क्या ना बहुत जल्दी ही आपको बच्चों के लिए भी हेल्पफुल होगा और आपके लिए भी बहुत हेल्पफुल होगा, ताकि आपको भी लगेगा कि यस, मैंने जो उसको सिखा रही हूँ वो उस चीज़ को बहुत ही अच्छे से सीख रहा है। उसके बाद आता है लाइक डॉग क्या करते हैं, बार्क, ओके। फिर उसके बाद आप उनको ये कर सकते हैं that bird क्या करते हैं, बर्ड फ्लाई। तो ये सब जो आप करेंगे ना तो वो उनके लिए भी बहुत ही अच्छा होगा। फिर उसके बाद आप उनके रिलेटेड कुछ भी जो वर्ड्स होते हैं लाइक मतलब समझ लीजिए play, okay, you just go and play, play with your friends, तो प्ले यहाँ पे हो गया एक्शन वर्ड। फिर उसके बाद मतलब आप देखें देखते ही होंगे कि बच्चे पेंटिंग करना बहुत पसंद करते हैं, लाइक पेंट, ओके। तो ये सब कुछ देखिए, ये ये सब जो सिम ये जब सब जो सिमिलर वर्ड्स हैं ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करता है। वाई? Because क्या होता है ना, बच्चे इसमें क्या आपको यहाँ पे वो प्रैक्टिकली वो उनको आप करवा रहे हो एंड प्रैक्टिकली आप उनको उस चीज़ को डेमोस्ट्रेट भी करवा रहे हो, तो इससे क्या है ना उनको बहुत ही जल्दी इस टॉपिक को वो कवर कर सकते हैं। Okay, and one more thing आपको मैं यहाँ एक बताना चाहूँगी कि बच्चे क्या होता है ना, नाउन और Verb में बहुत ही कंफ्यूज होते हैं, तो उनका वो कंफ्यूजन दूर करने के लिए आप उनको नाउन और Verb एक साथ ही उनको मतलब जब भी आप उनको उनका रिवाइज रिविज़न करवाओ तो आप उस चीज़ को उनको अच्छे से फर्स्ट ऑफ ऑल आप उनको क्लैरिफाई करवा दो। ओके, So let's go to our another exercise. तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, बच्चों को जस्ट थोड़ा फन वे में करवाने के लिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, like circle the verbs. Okay, तो यहाँ पे बच्चों को क्या करना है, मतलब थोड़ा सा उनको ये सब करने के बाद कुछ एक्सरसाइज करवाएंगे ना, तो इससे क्या होगा, वो उनके लिए भी बहुत अच्छा होगा और हमारे लिए भी बहुत अच्छा होगा कि हम ये देख पाएंगे कि बच्चे ने बहुत जल्दी उस चीज़ को कवर किया है। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए वर्क, तो वर्क तो मैंने आपको बोला कि ये तो एक्शन वर्ड में ही आता है, तो वर्क हमने इसको कर दिया circle. And pick, pick, pick is a verb, no no, pick is not verb, तो तो let me cross it. Okay, and eat, okay, eat तो एक एक्शन वर्ड है, तो हम इसको सर्कल करते हैं। उसी तरह stop, stop is also action word, stop. Fly, fly is also action word. Jump दो बच्चों को सबसे ज़्यादा पसंद है, ये हुआ। तो चलिए अब मैं चलती हूँ नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैंने किया है read the sentence carefully, action, write the action verbs. Okay, like मैंने यहाँ पे, अगर आपका बच्चा थोड़ा सा बड़ा है तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा। ओके, और अगर आप देख रहे हैं कि आपके बच्चे छोटे हैं तो आप इसको यहाँ पे वो ये सब आप दे सकते हो। ओके, तो देखिए यहाँ पे जैसे कि है Rohan is dash the ball. Okay, यहाँ पे एक्शन वर्ड क्या हो सकता है, like throwing the ball, Rohan is throwing the ball, Rohan is throwing the ball. तो यहाँ पे थ्रोइंग क्या हुआ, एक्शन वर्ड। उसी तरह it was a very hot yesterday, और क्योंकि हमको यहाँ से चूज़ करके लिखना है तो जो यहाँ पे दिया होगा हम तो वो ही लिखेंगे, तो cold, sorry excuse me, cold. Like that my dog barked. Okay, these are all action words जो हम अपने डेली लाइफ में करते हैं उसी को हम हम ये बोल सकते हैं, Verb बोल सकते हैं। लाइक मैं अभी लिख रही हूँ, I am writing. Okay, the writing is the action verb. Okay, then Ron dash the house blue, painted. Okay, फिर उसके बाद आना dash to park, worked. Okay, तो होपफुली आपको ये चैप्टर बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा एंड होपफुली आपको ये टॉपिक भी बहुत ही पसंद आया होगा। सो कमेंट करके ज़रूर मेरे को बताइएगा कि आप नेक्स्ट क्या देखना चाहते हो मेरे इस चैनल पे। और मैं यहाँ पे कुकिंग वीडियोस, एजुकेशन वीडियोस दोनों ही अपलोड करती हूँ और आपको कौन से वीडियो सबसे ज़्यादा पसंद आते हैं सो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel और उसके आस पास में जो बेल बटन है वो भी प्रेस प्रेस कीजिएगा ताकि बहुत ही अच्छे अच्छे नोटिफिकेशंस मैं अपने चैनल पे अपने चैनल्स पे डेली कुछ अपलोड्स करती हूँ, ताकि आप भी एक मदर एक मदर के लिए सबसे बड़ा हेडेक क्या होता है, एक खा मतलब जो हम मतलब बच्चों को हम क्या खिलाएं ताकि उनके लिए वो बहुत ही अच्छा हो, वो मैं कुकिंग भी वीडियो अपलोड करती हूँ और हम बच्चों को किस तरह पढ़ाएं ताकि उनके लिए भी बहुत अच्छा हो, तो उसकी भी वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ। सो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। So thank you for watching my channel. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you. Bye bye.